ठीक है की?
नवगछिया का आदर्श ग्राम धरहरा जो विश्वविख्यात है, यहाँ की अनोखी परंपरा है। एक बेटी के जन्म लेने पर फलदार वृक्ष लगाते हैं, जिस कारण ये गांव राज्य, देश, विदेशों में भी जाना जाता है। मैंगो गर्ल्स नाम से एक शॉर्ट फिल्म भी बनी थी। इस क्षेत्र में जर्दालू आम का पौधा विशेष रूप से तैयार किया जाता है। नई सोच के साथ यहाँ के किसान खेती में भी परंपरागत खेती को छोड़कर एक अलग तरह की पपीते खेती अब कर रहे हैं। नवगछिया अनुमंडल केलांचल के नाम से जाना जाता है। मकई, गेहूं भी उपज होती है, लेकिन इसमें अब मुनाफा कम होने से आदर्श ग्राम धरहरा के किसान पपीते की खेती करने लगे हैं।
आप खेती की है?
पपीता का।
ये खेत आप ही का है?
हाँ हाँ।
कितने बीघे में की है आप खेती?
तो दो ढाई बीघे बीघे में।
तो कब लगाए थे पपीता का?
ये अप्रैल में लगाए थे, मार्च अप्रैल में।
तो कैसा ये पपीता का फसल कैसा लग रहा है?
फसल तो बहुत अच्छा आ रहा है, लेकिन रेट ही नहीं मिल रहा है।
तो रेट नहीं मिल रहा है। अच्छा, सबसे पहले बताइए कि बीज आप बीज लाए थे कहाँ से पपीता का?
बीज तो अपना पपीता खुद से बनाए थे, पहली बार तो लाए थे पूसा से, इसके बाद खुद अपना ही बीज बना रहा है।
हम्म। तो क्या लग रहा है इस खेती से? जैसे गेहूं मकई का, मकई के लिए प्रचलित है नवगछिया,
नहीं, मकई से तो तीन गुना जरूर है
अगर बाजार सही मिले तो।
हाँ, बाजार सही रहे तो चार गुना है मकई से।
अच्छा, तो इसमें कितना सीजन ये टूटेगा या कितना इसका?
दो साल।
तो आपको क्या लग रहा है कि ये खेती करने में क्या परेशानी कहाँ पे है?
परेशानी है कि मैं मार्केट नहीं है इसका।
इसके लिए आप क्या कीजिएगा मांग सरकार से भी कि मिले ताकि खे...
इसको मार्केट अवेलेबल कराए सरकार।
अच्छा, खेती करने में क्या सब परेशानी है?
खेती करने में कोई परेशानी नहीं है, नॉर्मल इसमें ज़्यादा टेंशन भी।
जाता है।
तो क्या लगता है कि मैं मकई गेहूं के लिए तो प्रचलित है, क्या पपीते की खेती क्या लग रहा है किसानों के लिए कितना ये?
नहीं, उससे अच्छा है। गेहूँ मकई से बहुत अच्छा खेती है पपीता।
तो बीज कहाँ से लाए थे?
बीज पहले से ही यहाँ पर है ना, जनरली बीज हम लोग प्रयोग करते हैं।
वहीं प्रखंड कृषि पदाधिकारी अनिल कुमार चौधरी भी यहां आकर निरीक्षण किया।
किसान ने पूसा से अपना बीज मंगाया था।
पिछले बार मंगाया था जी।
हाँ।
तो यहाँ के किसान की सब्सिडी की समस्या है कि नहीं?
हाँ, सब्सिडी की समस्या हम लोग बात करेंगे जिला इससे उद्यान पदाधिकारी महोदय से अब बात करके किसानों को सब्सिडी दिलाने का।
यहाँ के पपीते भागलपुर, पूर्णिया, अररिया, सुपौल, खगड़िया, अन्य कई जिलों के साथ साथ झारखंड, बंगाल, उत्तर प्रदेश में भी पहुँच रहे हैं। आदर्श ग्राम धरहरा में इस बार लगभग तीस बीघा में किसानों ने पपीते की खेती की है। Punjab kesari TV के लिए भागलपुर से अंजनी कुमार कश्यप की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।